Hello friends, मैं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करती हूं। आज मैं आप लोगों को 2022 में आने वाली हिंदू लड़कियों के लिए मेष राशि से सबसे मॉडर्न व नए नाम बताएंगे। तो Friends, आपका फर्स्ट नाम है अभिज्ञा, जिसका अर्थ होता है बुद्धिमान। अब आपका नेक्स्ट नाम है आनवी। आनवी का अर्थ होता है दयावान। अब आपका नेक्स्ट नाम है आद्रिका। आद्रिका का अर्थ होता है आसमान को छूने वाली। अब आपका नेक्स्ट नाम है लिपिका। लिपिका का अर्थ होता है वर्णमाला। ये नाम किसी भी लड़की के लिए बहुत ही प्यारा नाम है। नेक्स्ट नाम है अरवी। अरवी का अर्थ होता है शांति। अब आपका नेक्स्ट नाम है लिशा। लिशा का अर्थ होता है नोबल प्रकार। ये नाम दो अक्षर का बहुत ही छोटा व प्यारा है। नेक्स्ट नाम है अल्पना। अल्पना का अर्थ होता है सजावटी। उम्मीद करती हूँ ये नाम आपको बेहद ही पसंद आया होगा। नेक्स्ट नाम है आस्था। आस्था का अर्थ होता है विश्वास। ये नाम किसी भी लड़की के लिए बहुत ही प्यारा नाम है। नेक्स्ट नाम है आरज़ू। आरज़ू का अर्थ होता है तमन्ना। अब आपका नेक्स्ट नाम है अनवी। अनवी का अर्थ होता है देवी का नाम। नेक्स्ट नाम है अपेक्षा। अपेक्षा का अर्थ होता है उम्मीद। ये नाम किसी भी लड़की के लिए बहुत ही प्यारा नाम है। नेक्स्ट नाम है लावण्या। लावण्या का अर्थ होता है अनुग्रह। अब आपका नेक्स्ट नाम है लेतिका। लेतिका का अर्थ होता है प्यारा। उम्मीद करती हूँ ये नाम आपको बेहद ही पसंद आया होगा। नेक्स्ट नाम है आयशा। आयशा का अर्थ होता है विशेष। अब आपका नेक्स्ट नाम है लोकिता। लोकिता का अर्थ होता है प्रबुद्ध। ये नाम किसी भी लड़की के लिए बहुत ही प्यारा नाम है। नेक्स्ट नाम है चित्रांशी। चित्रांशी का अर्थ होता है बड़ी तस्वीर का हिस्सा। नेक्स्ट नाम है चेष्टा। चेष्टा का अर्थ होता है कोशिश करने के लिए। अब आपका नेक्स्ट नाम है चारुवी। चारुवी का अर्थ होता है लाइट। यदि आप अपनी बेटी का नाम सी अक्षर से रखना चाहती हैं तो ये नाम बहुत ही प्यारा है। नेक्स्ट नाम है चाहना। चाहना का अर्थ होता है लालसा। अब आपका नेक्स्ट नाम है चैत्र। चैत्र का अर्थ होता है नई उज्जवल। नेक्स्ट नाम है छवि। छवि का अर्थ होता है प्रकाश। ये दो अक्षर का बहुत ही छोटा व प्यारा नाम है। नेक्स्ट नाम है चित्राणी। चित्राणी का अर्थ होता है गंगा नदी। ये नाम किसी भी लड़की के लिए बहुत ही प्यारा नाम है। तो Friends, आप सभी को हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे हम।